और अगली बड़ी खबर उधम सिंग नगर में है जहां लगातार मुसलाधार बारिश हो रही है भूत बंगला में भी लगातार बारिश का दौर देखने को मिला है वहीं खटिमा की अगर हम बात करते हैं तो वहां भी नानक मत्ता के नानक सागर डैम में पानी का उवर्फलो हो गया है डैम के सारे गेट खोल दिये गए हैं और डैम से अचानक पानी छोड़े जाने से कई गाओं में बार का खत्रा दिखाई दे रहा है यूपी के पीली भी जिले के कई गाओं खत्रे की जग में आ चुके हैं दो दिन से लगातार उत्रा खंड में जहां भारी बारि से खतिमा से लगे नानक मत्ता जलाश्य का जलस्तर भी बढ़ चुका है नानक मत्ता जलाश्य में लगातार बरसात की बज़से बढ़ रहे पानी की निगरानी डैम प्रबंधर के द्वारा की जारी है जलाश्य से पानी की निकासी भी लगातार जारी है पहाड़ों से हो र पानी चोड़े जाने से कई गाउं में मडरायवान का फ़त्रा नानक सागर डैम है और इस वक्ट डैम के कई गेट खोले जा चुके हैं और यह जो पानी है अब यह यूपी तक भी पहुचता है पिली बीच्छो होते हुए ऐसे में उन गाउं में भी फट्रा बढ़ चुका ह ओवर तो लगातार यह डैम गो रहा था जिसकी वज़स से यहां से पानी चोड़ा गया है लेकिन लोगों को चतर्क रहने के लिए कहा गया है और जो मिचले इलाके हैं वहां से लोगों को कहा जा रहा है कि वो कंसे कं स्रक्षिक जगरों पर पहुच जाए डैम के सारे और नानिताल से भी नदियों का जलस्तर बढ़ने की खबर आई है जिसे लेकर प्रशासन अब हरकत में आ किया है कंट्रोल रूम के जरिये नदियों के बड़े जलस्तर के अब निकरानी की जा रहे हैं लगातार हो रही बारिश से रुदपुर में नदियों का जलस्तर बढ़ रहा है जिला प्रशासन अलर्ट मोट पर है अधिकारी खुद कंट्रोल रूम से हालाद की निकरानी रख रहे है सितारगन से गुजरने वाले बरसाती नदि नालों के जलस्तर में इदाफा हो रहा है इसे देखते हुए प्रशासन की तरफ से हल्प नाइन नमबर जारी किया गया है ताकि जरूरत पढ़ने पर इस पर कॉल करके मदद मागी जा सकते हैं बारिश के वज़े से ने निताल में नदियों का जलस्तर बढ़ने से ग्रामिडों की नीद उड़ गई है कर बैठे हैं कि कहीं हमारे मकान पुना 18-19 की आद्दा जीतरा जलस्तर पर समर्पिक तो ना हो जाएं करके पर लेकिन प्रशासन द्वारा अभी तक सुरक्षा कारे कुछ भी नहीं किया गया ग्रामिडों की नाराजगी इस बात को लेकर है कि प्रशासन अब उनकी सुरक्षा को लेकर कोई कदम नहीं उठाया है एवी पिगंगा के लिए नैनिटाल से कमल जगाती के साथ रुद्रपूर से विकास कुमार की रिपोर्ट और वहीं सितंबर महिने से मौनसून ने रिवर्स गियर ले लिया है और पहाड पर जबरदस्त बारिश हो रही है बारिश की बज़े से नदिया उफान पर बहने लगी है पहाड फिर से दरक रहे है चंपावत में शारदा बैराज का जलस्तर बढ़ चुका है जिस बज़े से बैराज को किनारे पर जड़ अलर्ट जारी किया गया लोगों उससे कहा गया है कि वो सुरक्षित जगहों पर पहुचे और नदियों के किनारे उसे दूर है पहाडू पर लगातार हो रही बारश से चंपावत में शारदा नदी का जलस्तर बढ़ किया है शारदा बैराज से एक लाग चपन हतार क्यूक से ज़्यादा पानी डिस्चार्ज हो रहा है नदी के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए शारदा बैराज प्रिश्चासन ने बैराज के अठारा गेज खोल दिये हैं ऐसे में भारत नेपाल को जोड़ने वाले शारदा बैराज पूल पर रेड अलट है एतियाद के तोर पर भारत और नेपाल के बीच पिलाल वाहनु किया बजाही को भी रूख दिया गया है जो वाटर लेवल है वो डेला क्यों से क्रॉस कर गया था तो वहां पर जो उसका फ्लेड रिवर का फ्लेड बैंक है उस पर फ्लेडिंग हुई है जी एम साब से और सबसे एजिलारिन सबने इंस्पेक्शन भी कर लिया है मौनिंग में और मौनिंग में इनोंने सारे अठारा गेट खोल दिये थे बराज के तो पानी जरी जरी कम होगा शार्दा नदी का जलिस्तर बढ़ने पर नदी किनारों पर अलर्ट जारी किया गया है तो शासन ने नदी किनारे के इलाके में अलर्ट जारी कर दिया है लोगों को आगाह किया गया है कि वो अगले कुछ घंटे स्थावधान रहें और नदी के आसपास रहने वाले लोग सुरक्षुत अस्थानों पर शिफ्ट हो जाने हैं बारी वर्षा होने के वज़े से नदी का चलिस्ता कापी पर गया है आपनों सुरक्षिर स्थान पर चले जाएं और सफरक रहें चनकपुर नगर पालिका की तरफ से लोगो लाउट स्थीकर के जरिये अलर्ट किया जा रहा है बारिश की वज़े से पहाडियां भी तरख रही है जस वज़ा से जमपावत जिले के कई एहम मार्क बंद है एबीपी गंगा के दिये जमपावत से अनुचकी रपोर्ट एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी